Hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to my another video. So guys, आज मैंने यहाँ पे wedding guest party makeup look create किया हुआ है। आई होप आप लोग को बहुत पसंद आएगा। एंड ये मैंने लुक कैसे क्रिएट किया हुआ है इसके लिए आपको ये वीडियो के एंड तक देखना होगा कि मैंने कैसे ये लुक क्रिएट किया है। एंड यहाँ पे मैंने पैक फाउंडेशन कैसे यूज़ करते हैं नॉर्मल makeup के लिए एंड bridal makeup के लिए वो भी मैंने बताया है। Bridal makeup के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग ज़रूर जाके देखना। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी उस वीडियो का। एंड यहाँ पे मैंने पैक फाउंडेशन से अपना बेस किया हुआ है एंड बहुत ही अच्छा क्रिएट हुआ हुआ है। एंड गाइज़, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लेना एंड मेरे वीडियो को लाइक भी कर देना अगर आपको अच्छा लगे तो। सो गाइज़, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग अपना सी टी एम करते हैं, क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग। ये मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ एंड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, मैं ये भी अपने हर वीडियो में बताती हूँ। सो गाइज़, यहाँ पे मैं makeup से स्टार्ट कर रही हूँ बताना आप लोगों को। तो यहाँ पे मैं प्राइमर से स्टार्ट करती हूँ क्योंकि makeup का फर्स्ट स्टेप प्राइमर ही होता है। तो यहाँ पे मैंने आ, मिलानो का प्राइमर लिया हुआ है एंड इसको अपने जितने भी हाईलाइट्स पॉइंट्स है जहाँ पे हम लोग को स्वेट आता है वहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे। देन उसके बाद हम बढ़ते हैं अपने आई makeup की तरफ। सो यहाँ पे मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया हुआ है जिसका शेड ज़ीरो ज़ीरो टू है। तो स्विस ब्यूटी का कंसीलर हम लोग फर्स्टली आई makeup करेंगे तो इस वजह से हम लोग कंसीलर पहले करेंगे। लाइट कलर का कंसीलर मैंने यूज़ किया हुआ है एंड जब भी आप आई बेस यूज़ करें तो वो लाइट कलर का यूज़ करें तो ज़्यादा जो कलर होगा वो अच्छे से उभर के आएगा। एंड गाइज, उसको मैं अच्छे तरीके से पाउडर की हेल्प से सेट कर लूँगी। देन यहाँ पे मैंने हुडा ब्यूटी का ये न्यूड, ये ड्यूप है, हुडा ब्यूटी का मैंने न्यूड पैलेट यूज़ किया हुआ है एंड इससे मैंने जितना भी आई लुक क्रिएट किया हुआ है सारा मैंने इसी से क्रिएट किया हुआ है। सो आप लोग देख के बताना कैसा हुआ है। तो मैं चाह रही थी कि आप लोग आई makeup जो है वो बहुत पास से देखें, तो पहले मैंने नॉर्मल किया बट मैं सोची कि मैं आप लोग को कैसे आई makeup करती हूँ वो दिखाती हूँ, तो मैंने थोड़ा सा जूम करके बनाया हुआ है। आप लोग देखना कि कैसे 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 मैं आई makeup करती हूँ। सो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एकदम लाइट कलर का ब्राउन शेड यूज़ किया हुआ था। देन हम लोग high halo eye makeup look create करें तो उसके लिए हम लोग को outer corner and inner corner corner पे हम लोग को हमेशा डार्क कलर यूज़ करना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे डार्क ब्राउन कलर का शेड लिया हुआ है जो कि मैं अप्लाई करूँगी अपने inner corner and outer corner पर। एंड जो भी एजेस रह गए मैं फ्लैट ब्रश से उसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूँगी। ऊपर की साइड में अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी ताकि वो जितने भी आ, अलग पता ना चले कि हमने कुछ अलग से प्रोडक्ट्स अप्लाई किए हुए हैं। ओके देन उसके बाद यहाँ पे मैं कट क्रीज मिडिल पार्ट में कट क्रीज बनाऊंगी जिसको सेमी कट क्रीज बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं कट क्रीज बना हालो आई लुक में बहुत ही ध्यान रखा जाता है क्योंकि जब भी हम लोग हालो आई makeup look करते हैं तो उसमें हम लोग का जो एजेस होते और वो लाइंस पता चलने लगती है, इसलिए हालो आई makeup बहुत ही पेशेंस के साथ किया जाता है कि वो जो लाइंस बनी होगी वो बिल्कुल भी ना पता चले।
सो गाइस उसके बाद यहाँ पे मैं सिमर अप्लाई कर रही हूँ एंड then उसके बाद ग्लिटर अप्लाई करेंगे। तो उसके बाद पहले मैंने यहाँ पे ग्लू अप्लाई कर ली पूरे अपने आईलिड, जितना मैंने कंसील किया है उतनी दूरी पे मैं ग्लू अप्लाई करूँगी। एंड then finger की हेल्प से मैंने ये सिल्वर कलर और वाइट शाइनिंग कलर मिला के मैं यहाँ पे मिडिल पार्ट में अप्लाई करूँगी। आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। एंड हमेशा डैप डैप मोशन में ग्लिटर अप्लाई करना चाहिए अगर आप लूज़ ग्लिटर अप्लाई कर रहे हैं तो। एंड देन गाइज उसके बाद बढ़ते हैं अपने बेस makeup की तरफ। तो यहाँ पे मैं बेस makeup अपने ऑरेंज कैरेक्टर से स्टार्ट कर रही हूँ, जो कि है इनसाइड का ऑरेंज कैरेक्टर। यहाँ पे मैं अपने आई अंडर आई पे अप्लाई करूँगी एंड then monkey mouth पे अप्लाई करूँगी, क्योंकि वहाँ पे ही हमेशा फाउंडेशन ग्रे पड़ जाता है एंड वहाँ से हट भी जाता है गर्मी के मौसम में। तो मैं उसको फिंगर की हेल्प से ब्लेंड भी करते चलूँगी, लगाते लगाते ब्लेंड भी मैं कर दूँगी, ताकि वो, क्योंकि अगर हम लोग कोई भी करेक्टर फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करते तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से ब्लेंड होता है। एंड देन उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी उस पर डार्क कलर का कंसीलर, जो कि मैंने ये कंसीलर पैलेट लिया हुआ है। इसमें पूरे शेड्स आते हैं, लाइट टू डार्क कॉन्टोर भी शेड्स होते हैं, इसमें हर कलर के शेड्स होते हैं। तो मैं इसको अच्छे तरीके से अप्लाई करके एंड उसको भी मैंने फिंगर की हेल्प से ब्लेंड किया है। देन मैंने दोनों को अच्छे तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने ब्लेंड किया हुआ है। एंड देन गाइड उसके बाद बढ़ते हैं अपने बेस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने पैक का फाउंडेशन लिया हुआ है एंड ये थोड़ा सा ड्राई होता है फाउंडेशन, तो इसको ब्लेंड करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अच्छे तरीके से। एंड मैंने टू टू थ्री ड्रॉप लिया है, ये मेरे फेस के लिए इनफ है। जितना भी आप wedding guest makeup look create करोगे इतना आपके फाउंडेशन बहुत ही इनफ होता है। एंड उसको मैं अच्छा सा अच्छे से वार्म अप करके उसको डॉट डॉट फॉर्म में अप्लाई करूँगी। ये थोड़ा सा ड्राई हो गया था। आ, आपको मैं एक हैक बताऊंगी, अगर आपका फाउंडेशन कभी भी ड्राई हो जाता है तो आप उस पर रोज़ वाटर स्प्रे कर सकते हैं, तो वो इतने अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से वो स्मूथली ब्लेंड हो जाएगा। आपको लगेगा कि नहीं कि आपने कुछ अप्लाई किया हुआ है। आप देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से वो ब्लेंड हो गया है एकदम फटाक से वन सेकेंड में। एंड देन उसके बाद बढ़ते हैं अपने हाईलाइटिंग की तरफ, जो कि हम लोग हमेशा करते हैं हाईलाइटिंग। अगर आपको पसंद है तो फिर आप हाईलाइटिंग कर सकते हो, अगर आप स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। बट बट जो हाईलाइटिंग से हमारे फेस पे बहुत ही अलग से एक साइन आ जाती है एंड वो थोड़ा सा हमारा जो बेस होता है वो बहुत अच्छा दिखता है, तो इस वजह से हाईलाइटिंग करना इम्पोर्टेंट होता है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने स्विस ब्यूटी का ही कंसीलर यूज़ किया हुआ है। देन उसको अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी एंड हमेशा डेप डेप मोशन में ब्लेंड करने से बेस बहुत ही फ्लॉलेस होता है। आप कभी रैगिंग मोशन में बिल्कुल भी ब्लेंड ना करें, उससे बेस बहुत ही केकी हो जाता है एंड बहुत ही चैबी चैबी सा लगता है। एंड यहाँ पे मैं लिक्विड ब्लश अप्लाई कर रही हूँ, जो कि है अर्थ रिदम का। uh, मैं यहाँ पे ब्लश अप्लाई किया हुआ है एंड उसको अच्छे तरीके से ब्लेंड करेंगे। अब बहुत अच्छे तरीके से ये ब्लेंड भी हो जाता है। ये थोड़ा सा क्रीमी फॉर्म में है, ये वाटर टिन नहीं है, क्रीमी फॉर्म में है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं पैक के लूज़ पाउडर से अपने बेस को पूरा सेट कर लूँगी।
टेन टू फिफ्टीन मिनट के लिए मैं इसको इसी तरीके से छोड़ दूँगी ताकि वो अच्छे से पूरे फेस पे सेट हो जाए हमारा, ताकि गर्मियों के मौसम में हमारा जो जब भी हमारा स्वेट आए तो वो हमारे बेस को बिल्कुल भी ना ख़राब करे। देन पूरे फेस में मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी उसको। एंड उसके बाद में हम अपने बढ़ते हैं आईब्रोज़ की तरफ। तो यहाँ पे मैं ब्लैक कलर के आई शेडो से आई आई शेडो सॉरी मैं यहाँ पे क्रीमी जेल से मैं अपने आईब्रो करूँ। इसमें मुझे लग रहा था कि मेरा आईब्रोज़ कुछ ज़्यादा ही सिंचैन जैसा बन गया है, बट क्या ही करूँ, अब हो गया तो हो गया। मैं उसको पाउडर की हेल्प से बहुत लाइट करने की कोशिश की हूँ, मे बी हो भी गया है हल्का, बट नहीं हो पाया उतना। तो अब क्या हो गया तो हो गया, <laughs> क्या ही मैं कर सकती हूँ। उसके बाद जितना भी एक्सेस रहेगा पाउडर का मैं उसको हटा लूँगी दस मिनट के बाद। एंड यहाँ पे मैंने शुगर की लाइनर लिया हुआ, शुगर पॉप का लाइनर लिया हुआ, उससे मैं अपने लाइनर ड्रॉ करूँगी एंड थोड़ा सा बोल्ड में ड्रॉ करूँगी। एंड उसके बाद हम बढ़ते हैं makeup फिक्सर की तरफ। तो यहाँ पे मैंने फेसेस कनाडा का makeup फिक्सर यूज़ किया हुआ है। आ, ये मुझे ठीक ठीक सा लगता है, मुझे पसंद नहीं है उतना ये फेसेस कनाडा का, ठीक ठीक सा लगता है, ओके। एंड उसके बाद मैंने अपने अंडर आइज़ पे हल्का ब्राउन कलर से शेड किया हुआ है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं ब्लश लगाई हूँ हल्की सी, ताकि वो हल्की सी जो साइन होती है वो आ जाए। एंड उसके बाद मैं अप्लाई किया हुआ हाइलाइटर अपने फुल फेस पे मैं हाइलाइटर अप्लाई करूँगी, अपने चीक्स पे, नोज़ पे, क्यूपिड बोन पे, अच्छे तरीके से पूरे फेस में हाइलाइटर अप्लाई करूँगी। एंड उसके बाद लिपस्टिक की बारी आती है। यहाँ पे मैंने दो कलर की लिपस्टिक अप्लाई की है। मैंने पहले डार्क मरून कलर की इसे अपने लिप लाइनिंग कर लिया है। एंड देन उसके बाद जो अंदर फिल करेंगे वो लाइट रेड कलर है, आप लोग देख सकते हो। एंड ये बहुत प्यारा सा शेड निकल के आया था। यहाँ पे मेरा makeup look डन हो जाता है।
मेरे दिल की बात जाने कायनात मेरे दिल की मेरे आना बातें प्यार की आना आना थोड़ा प्यार जताना रांझणा हुआ मैं तेरा।